नमस्कार, VKB NEWS के इस खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। बीएमसी 18 वर्ष तक के बच्चों के स्वास्थ्य का डेटा बैंक तैयार कर रही है। इसके लिए बीएमसी घर घर जाएगी और इसी क्रम में कोरोना निवारण टीका लगाने के लिए महाराष्ट्र सरकार मिशन कवच कुंडल अभियान शुरू करने जा रही है। इसके तहत 8 से 14 अक्टूबर के बीच प्रतिदिन 15 लाख लोगों को टीका लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो दूसरी तरफ आयकर विभाग के बड़े सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि महाराष्ट्र में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार का खेल चल रहा है। इसमें राजनीतिक प्रशासनिक गठजोड़ से नकारा नहीं जा सकता। उधर राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख ने अपने वकील के माध्यम से गुहार लगाई है कि वह कोरोना के कारण ईडी के सामने प्रत्यक्ष रूप से हाजिर नहीं होना चाहते, इसलिए उन्हें ऑनलाइन हाजिर होने की अनुमति दी जाए। इस बीच प्रदेश के आपदा प्रबंधन, मदद व पुनर्वसन मंत्री विजय वडेट्टीवार ने बताया कि प्रदेश में जुलाई 2021 में हुई अतिवृष्टि से हुए फसलों के नुकसान के लिए 22 जिलों के आपदा प्रभावित किसानों को तीन सौ पैंसठ करोड़ सड़सठ लाख रुपए की आर्थिक मदद मंजूर दी गई है। प्रशासन को तत्काल मदद राशि उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
बीएमसी 18 वर्ष तक के बच्चों के स्वास्थ्य का डेटा बैंक तैयार कर रही है। इसके लिए बीएमसी घर घर जाएगी। इसमें बीएमसी इलाकों में काम करने वाली स्वास्थ्य सेविकाओं सहित आशा वर्कर्स की मदद ली जाएगी। मुंबई में इस उम्र के बच्चों की संख्या 40 लाख से अधिक बताई जाती है। बता दें कि कोरोना की पहली लहर में महामारी को नियंत्रित करने के लिए राज्य सरकार ने मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी अभियान शुरू किया था। इस मुहिम के तहत स्वास्थ्य सेविकाओं, आशा वर्कर्स ने हर वार्ड में घर घर जाकर सर्वेक्षण किया था। इसमें नागरिकों के रोग, बुजुर्गों की बीमारियां और कोमार्बिड मरीजों की संख्या समेत कई तरह की जानकारियां जुटाई गई थी। बीएमसी की कार्यकारी स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मंगला गोमारे ने बताया कि बच्चों का ये स्वास्थ्य डेटा सभी इलाकों की डिस्पेंसरिया और स्वास्थ्य केंद्रों को भी उपलब्ध कराया जाएगा। तीसरी लहर में बच्चों को अधिक खतरे की चिंता के बीच ये डेटा बैंक बच्चों को कोरोना से बचाने के लिए कारगर साबित हो सकता है। बीएमसी की तरफ से बच्चों पर हाल ही में सीरो सर्वे कराया गया था। इस सर्वे में जो सैंपल लिए गए थे उसमें 10 से 14 साल की उम्र के करीब तिरपन दशमलव तिरालीस फीसदी बच्चों में एंटीबॉडी पाई गई। चार साल तक के इक्यावन दशमलव शून्य चार फीसदी बच्चों में, पाँच से नौ साल तक के सैंतालीस दशमलव तैंतीस फीसदी बच्चों और पंद्रह से अठारह साल के इक्यावन दशमलव उनचालीस फीसदी बच्चों में एंटीबॉडी मिली थी। औसतन इक्यावन दशमलव अठारह फीसदी बच्चों में एंटीबॉडी पाई गई है।
कोरोना निवारण टीका लगाने के लिए महाराष्ट्र सरकार मिशन कवच कुंडल अभियान शुरू करने जा रही है। इसके तहत 8 से 14 अक्टूबर के बीच प्रतिदिन 15 लाख लोगों को टीका लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि राज्य में टीके की कोई कमी नहीं है। अभी 75 लाख टीके उपलब्ध है और 25 लाख टीके मिलने वाले हैं। सीरीज और अन्य सामग्री उपलब्ध कराई जा चुकी है। अभियान को सफल बनाने के लिए राजस्व, ग्राम विकास, महिला व बाल विकास, शिक्षा, नगर विकास जैसे विभिन्न विभागों का सहयोग लिया जाएगा। टोपे ने दावा किया कि राज्य में सवा नौ करोड़ लोगों को टीके की खुराक देने का लक्ष्य है। इनमें से छह करोड़ लोगों को टीके की खुराक दी गई है। अभी सवा तीन करोड़ से अधिक लोगों को टीका लगाना है। टीकाकरण की गति बढ़ाने के लिए अभियान में समाज के विभिन्न घटकों का सहयोग लिया जाएगा। इनमें इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, निजी doctor, Rotary club, Lions club, स्वयंसेवी संस्थाएं शामिल हैं। केंद्र सरकार ने 15 अक्टूबर तक 100 करोड़ लोगों को टीका लगाने का लक्ष्य तय किया है। इस लक्ष्य को पूरा करने में हम पूरा सहयोग देंगे। आयकर विभाग के बड़े सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि महाराष्ट्र में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार का खेल चल रहा है। इसमें राजनीतिक प्रशासनिक गठजोड़ से नकारा नहीं जा सकता। इस साल 23 सितंबर को कारोबारियों, दलालों और सरकारी अधिकारियों के ठिकानों पर छापेमारी के दौरान 1050 करोड़ रुपए के लेन देन का खुलासा हुआ है। सरकारी मंजूरी, खनन ठेक, तबादले, नियुक्तियों आदि के लिए ये रकम ली गई है। मुंबई के होटल ओबेरॉय में दो बिचौलियों ने स्थायी रूप से दो सूट किराए पर लिए थे, जहां वे क्लाइंट से मुलाकात करते थे। ये कार्रवाई छह महीनों से जुटाई गई सूचना के आधार पर की गई है। याद रहे कि राज्य की खुफिया विभाग की प्रमुख रश्मि शुक्ला ने ट्रांसफर और पोस्टिंग में भ्रष्टाचार का दावा करते हुए कई विभागों में दलालों के सक्रिय होने का दावा अपनी रिपोर्ट में किया था। राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख और मौजूदा परिवहन मंत्री अनिल परब पर पैसे लेकर ट्रांसफर पोस्टिंग कराने के आरोप लगे हैं। तत्कालीन पुलिस अधिकारी सचिन वाझे ने भी फर्जी नाम से ओबेरॉय होटल में सौ दिनों के लिए कमरा बुक कराया था, जिसमें वह वसूली के पैसे लेकर जाता था, साथ ही लोगों से मुलाकात भी करता था। राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को अभी तक ईडी पांच समन जारी कर चुकी है। इस बीच देशमुख ने अपने वकील के माध्यम से फिर हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। याचिका पर सुनवाई के दौरान देशमुख के वकील ने कहा कि कोरोना के कारण देशमुख ईडी के सामने प्रत्यक्ष रूप से हाजिर होना नहीं चाहते, इसलिए उन्हें ऑनलाइन हाजिर होने की अनुमति दी जाए। देशमुख की ओर से पैरवी कर रहे वरिष्ठ अधिवक्ता विक्रम चौधरी ने कहा कि जिस तरह से ईडी ने मेरे मुवक्किल के खिलाफ समन जारी किया और मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत आरोप लगाया है, वह मेरे मुवक्किल के मौलिक अधिकारों का हनन है, इसलिए मेरे मुवक्किल के खिलाफ ईडी की ओर से दर्ज किए गए मामले को रद्द कर दिया जाए। साथ ही ईडी व सीबीआई को कड़ी कार्रवाई करने से रोका जाए और मेरे मुवक्किल को ऑनलाइन तरीके से मामले से जुड़े दस्तावेज सौंपने व बयान दर्ज कराने की छूट दी जाए।
ईडी की ओर से पैरवी कर रहे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल अमन लेखी ने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा मामला सुप्रीम कोर्ट में प्रलंबित है। ईडी की ओर से जारी किए गए पाँच समन के बावजूद देशमुख एक बार भी ईडी के सामने हाजिर नहीं हुए हैं, इसलिए उन्हें राहत देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। प्रदेश के आपदा प्रबंधन, मदद व पुनर्वसन मंत्री विजय वडेट्टीवार ने प्रशासन को तत्काल मदद राशि उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने बताया कि Nagpur विभाग के आपदा प्रभावित तीन जिलों के लिए 10 करोड़ पैंसठ लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। इसके जरिए चंद्रपुर को सात करोड़ निन्यानवे लाख, Nagpur को दो करोड़ पचास लाख और गढ़चिरौली को सोलह लाख स्वीकृत किए गए हैं। अमरावती विभाग के पाँच जिलों के लिए 118 करोड़ इकतालीस लाख रुपए की मंजूरी दी गई है। इसके तहत अकोला को चौरासी करोड़ छब्बीस लाख, अमरावती को तेईस करोड़ छियानवे लाख, वाशिम को एक करोड़ तिरपन लाख, यवतमाल को आठ करोड़ उनतीस लाख और बुल्ढाना को सैंतीस लाख उपलब्ध कराए जाएंगे। औरंगाबाद विभाग के चार जिलों के लिए सतहत्तर करोड़ सत्तानवे लाख मंजूर किए गए हैं। इसके तहत नांदेड़ को तीस करोड़ छत्तीस लाख, परभणी को पैंतालीस करोड़ बयालीस लाख, जालना को दो करोड़ और उस्मानाबाद को उन्नीस लाख रुपए उपलब्ध कराए जाएंगे। वडेट्टीवार ने बताया कि नासिक विभाग के एक जिले नासिक के लिए एक लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। पुणे विभाग के चार जिलों के लिए 150 करोड़ 12 लाख रुपए और कोकण विभाग के पांच जिलों के लिए आठ करोड़ इक्यावन लाख रुपए स्वीकृत हुए हैं। इस तरह प्रदेश में जुलाई 2021 में हुई अतिवृष्टि से हुए फसलों के नुकसान के लिए 22 जिलों के आपदा प्रभावित किसानों को तीन सौ पैंसठ करोड़ सड़सठ लाख रुपए की आर्थिक मदद मंजूरी दी गई है।
अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन के ड्रग्स केस में नया मोड़ आया है। भोपाल निवासी एक व्यक्ति का दावा है कि उसने इस क्रूज पर होने वाली रेव पार्टी की सूचना एक बीजेपी के कार्यकर्ता को दी थी, जिसने फिर ये जानकारी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को दी है। इस बीच बड़ी खबर यह भी है कि रिजर्व बैंक ने इस बार भी रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है, इसे चार फीसदी पर यथावत रखा गया है। दूसरी तरफ तेल कंपनियों ने आज पेट्रोल की कीमतों में तीस पैसे और डीजल की कीमतों में पैंतीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी कर महंगाई में और आग लगाई है। उधर बिहार में राष्ट्रीय जनता दल में तेज प्रताप को लेकर चल रहे विवादों के बीच भाजपा नेता और पूर्व डिप्टी सीएम सुशील मोदी ने भी एंट्री कर ली है। तेज प्रताप यादव की प्रशंसा करते हुए उन्होंने लालू यादव को चैलेंज किया है कि यदि हिम्मत है तो वे तेज प्रताप यादव को पार्टी से निष्कासित करने की घोषणा करें। राहत भरी खबर यह है कि अब विदेशी टूरिस्ट भारत में टूरिस्ट वीजा के जरिए आ सकते हैं और घूम सकते हैं। covid 19 महामारी के कारण विदेशियों को दिए गए सभी वीजा पिछले साल निलंबित कर दिए गए थे। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन के ड्रग्स केस में अब राजनीतिक कनेक्शन भी सामने आने लगा है।
एक दिन पहले ही एनसीपी के प्रवक्ता और महाराष्ट्र सरकार के अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री नवाब मलिक ने दावा किया था कि 2 अक्टूबर को क्रूज पार्टी पर हुई एनसीबी की छापेमारी फर्जी थी। अब भोपाल निवासी एक व्यक्ति का दावा है कि उसने इस क्रूज पर होने वाली रेव पार्टी की सूचना एक बीजेपी के कार्यकर्ता को दी थी, जिसने फिर यह जानकारी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को दी। इनमें से एक का नाम मनीष भानुशाली और एक प्राइवेट जासूस किरण गोसावी बताया जा रहा है। वही किरण गोसावी, जिसकी आर्यन खान के साथ कस्टडी में ली हुई सेल्फी सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। यादव ने दावा किया है कि उसे इस रेव पार्टी के बारे में एक अक्टूबर को एक दोस्त ने बताया था, जो खुद भी इस पार्टी में शामिल होने जा रहा था। भानुशाली ने यादव को एक व्हाट्सएप मैसेज भेजा और किरण गोसावी को सारी जानकारी बताने के लिए कहा। इसके बाद यादव ने भानुशाली से कॉल करके पूछा कि क्या वे लोग क्रूज पर पहुंच गए हैं। इसके जवाब में भानुशाली ने बताया, गोसावी 25 एनसीबी के अधिकारियों के साथ है। एनसीपी ने सवाल उठाया है कि अगर ये दोनों लोग एनसीबी के अधिकारी नहीं है तो इस हाई प्रोफाइल केस में कैसे नजर आ रहे हैं। इस पर एनसीबी ने दावा किया है कि ये दोनों ही लोग इस मामले में उनके गवाह हैं। बढ़ती महंगाई के बीच रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास केंद्रीय बैंक की मौद्रिक नीतियों की घोषणा कर दी। केंद्रीय बैंक ने रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है, इसे चार फीसदी पर यथावत रखा गया है। केंद्रीय बैंक ने लगातार आठवीं बार नीतिगत ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। अभी रेपो रेट चार फीसदी और रिवर्स रेपो रेट तीन दशमलव पैंतीस फीसदी है। आरबीआई ने आखिरी बार पिछले साल मई 2020 में रेपो रेट में बदलाव किया था। तब रेपो रेट में 40 बीपीएस यानी शून्य दशमलव चालीस फीसदी की कटौती की थी, जिसके बाद रेपो रेट घटकर चार फीसदी रह गया। दास ने कहा कि समिति ने सर्वसम्मति से नीतिगत दरों को यथावत रखने का फैसला किया है। दास ने कहा कि पिछली एमपीसी बैठक की तुलना में देश आज बेहतर स्थिति में है, ग्रोथ के मजबूत संकेत है और महंगाई की चाल उम्मीद से बेहतर है। एग्रीगेट डिमांड में सुधार हो रहा है, लेकिन इसमें कुछ सुस्ती बनी हुई है। त्योहारी सीजन से शहरी मांग में तेजी आनी चाहिए। महंगाई के बारे में उन्होंने कहा कि यह आरबीआई के अनुमानों से कम है, लेकिन कोर इन्फ्लेशन चिंताजनक है। महंगाई को काबू में रखने के लिए पेट्रोल डीजल पर टैक्स में कटौती होनी चाहिए। पेट्रोल डीजल की कीमतें हर रोज बढ़ती जा रही है। देश की राजधानी सहित सभी महानगरों में ईंधन की कीमतों में वृद्धि हो गई है। तेल कंपनियों ने आज पेट्रोल की कीमतों में 30 पैसे और डीजल की कीमतों में 35 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी कर दी है। इस वृद्धि के बाद कोलकाता में पेट्रोल का भाव एक सौ चार रुपये के पार पहुंच गया है, जबकि चेन्नई में पेट्रोल ने 100 का आंकड़ा पार कर लिया है। देश की राजधानी दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल का भाव एक सौ तीन रुपये चौपन पैसे और डीजल का दाम बयानवे रुपये बारह पैसे हो गया है। पिछले मंगलवार से पेट्रोल के दामों में इजाफा होना शुरू हुआ था। इस बीच सप्ताह में दो दिन बीते बुधवार और इस सोमवार को केवल दाम स्थिर थे। इसके अलावा हर दिन कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। पिछले 11 दिनों में पेट्रोल के दामों में दो रुपये पैंतीस पैसे की बढ़ोतरी हुई है, जबकि डीजल तीन रुपये पचास पैसे तक महंगा हो गया है। भारत में पेट्रोल डीजल की कीमतों को बढ़ाना हमेशा ही राजनीतिक तौर पर संवेदनशील माना जाता रहा है। तेल की बढ़ती कीमतें आम जनता के सिर पर न पड़े, इसके लिए केंद्र सरकार सब्सिडी दिया करती थी, मगर अब तेल का खेल पूरी तरह अंतर्राष्ट्रीय बाजारों पर निर्भर है। सरकार हर बार हो हल्ला होने पर यही जवाब देती है। बिहार में राष्ट्रीय जनता दल में तेज प्रताप को लेकर चल रहे विवादों के बीच भाजपा नेता और पूर्व डिप्टी सीएम सुशील मोदी ने भी एंट्री कर ली है। सुशील मोदी ने तेज प्रताप यादव की प्रशंसा करते हुए उनके पिता लालू यादव को चैलेंज किया और राजद की रार पर चुटकी भी ली। इतना ही नहीं, सुशील मोदी ने तेज प्रताप को राजद से बाहर बताने वाले शिवानंद तिवारी पर भी निशाना साधा है। सुशील मोदी ने ट्वीट किया कि जिस पार्टी में अब तक लालू प्रसाद के अलावा कोई अन्य राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं हुआ और पत्नी राबड़ी देवी सहित 11 सदस्य एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के डायरेक्टर की हैसियत रखते हैं, उसमें परिवार के बाहर का कोई व्यक्ति बड़े बेटे और विधायक तेज प्रताप यादव की हैसियत को नकार कैसे सकता है। मोदी ने कहा कि तेज प्रताप ने युवाओं में अपना एक समर्थक वर्ग तैयार किया है, जिससे पार्टी के पावर वार में उनसे प्रतिद्वंदता रखने वाले परेशान हो सकते हैं। लालू प्रसाद में यदि हिम्मत है तो वे तेज प्रताप यादव को पार्टी से निष्कासित करने की घोषणा करें। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राष्ट्रीय जनता दल के तेज प्रताप यादव को पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। ये दावा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी के हवाले से किया गया है। खबरों के मुताबिक शिवानंद तिवारी ने कहा है कि तेज प्रताप यादव अब पार्टी में नहीं है, उन्होंने तो एक नया संगठन खड़ा किया है। ऐसे में तेज प्रताप यादव खुद ही राजद से बाहर हुए हैं। covid 19 महामारी के कारण विदेशियों को दिए गए सभी वीज़ा पिछले साल निलंबित कर दिए गए थे। केंद्र सरकार द्वारा वायरस के प्रसार को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पर कई अन्य प्रतिबंध भी लगाए गए थे। covid 19 स्थिति पर विचार करने के बाद विदेशियों को बाद में भारत में प्रवेश और ठहरने के लिए पर्यटक वीज़ा के अलावा किसी भी अन्य प्रकार के भारतीय वीज़ा का लाभ उठाने की अनुमति दी गई थी। लेकिन अब विदेशी टूरिस्ट भारत में टूरिस्ट वीज़ा के जरिए आ सकते हैं और घूम सकते हैं। covid 19 से जुड़ी वर्तमान समग्र स्थिति को देखते हुए वीज़ा एवं अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पर लगाई गई पाबंदियों में और ढील दे दी गई है। गृह मंत्रालय 15 अक्टूबर से चार्टर्ड उड़ानों के जरिए भारत आने वाले विदेशियों को नए पर्यटक वीज़ा देने की सेवा फिर से शुरू करेगी। हालांकि चार्टर्ड विमानों के अलावा अन्य उड़ानों से भारत आने वाले विदेशी पर्यटक 15 नवंबर से ऐसा करने की अनुमति दी गई है। गृह मंत्रालय ने बयान में आगे कहा कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा समय-समय पर अधिसूचित किए गए सभी covid 19 प्रोटोकॉल एवं मानदंडों का पालन विदेशी पर्यटकों, उन्हें भारत लाने वाले विमानों और लैंडिंग स्टेशनों पर उपस्थित अन्य लोगों को करना होगा।
दक्षिण चीन सागर में अमेरिका और चीन के बीच तनाव बढ़ता ही जा रहा है। इस सागर में अमेरिकी पनडुब्बी पर हुआ हमला बड़ा कारण बन सकता है। इस बीच भारत के लोगों के लिए एक राहत भरी खबर है। ब्रिटेन ने ऐलान किया है कि कोविशील्ड की दोनों खुराक ले चुके भारतीयों को अब 11 अक्टूबर से ब्रिटेन पहुंचने पर क्वारंटाइन में रहने की आवश्यकता नहीं होगी। उधर पाकिस्तान की फजीहत हो रही है, घर में भी और बाहर भी।
जानकारों का कहना है कि चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में पाकिस्तान के आयात में भारी वृद्धि और इसकी वजह से बढ़ने वाला व्यापार घाटा खतरनाक है। ये देश की अर्थव्यवस्था के लिए रेड जोन है। दूसरी तरफ संयुक्त राष्ट्र में भारत ने फिर पाक को लताड़ लगाई है। भारत ने कहा कि पाकिस्तान आतंकवाद का सबसे बड़ा समर्थक तथा उसे बढ़ावा देने वाला देश है और चीन है कि मानता नहीं। भारत से सटी सीमाओं पर उसके सैनिक अक्सर घुसपैठ की कोशिश कर रहे हैं। ताजा मामला वास्तविक नियंत्रण रेखा पर अरुणाचल प्रदेश सेक्टर का है, जहां 200 चीनी सैनिकों को भारतीय जवानों ने उनकी सीमा में खदेड़ा। दुनिया की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और तय करें कि हमारी साख कितनी मजबूत है।
दक्षिण चीन सागर में अमेरिका और चीन के बीच तनाव बढ़ता ही जा रहा है। उधर ताइवान मामले को लेकर दोनों देश आक्रामक रूप से आमने सामने आ चुके हैं। इस बीच दक्षिण चीन सागर पर अमेरिका की परमाणु पनडुब्बी पर हमला हुआ है। हालांकि यह मामला किस चीज से किया गया और किसने किया, इसकी जानकारी अभी नहीं मिल पाई है। इस बीच अमेरिकी नौसेना की एक पनडुब्बी ने दक्षिण चीन सागर में किसी अज्ञात वस्तु को टक्कर मारी है। गनीमत यह रही कि किसी को जानलेवा चोटें नहीं आई और पनडुब्बी परिचालन के लिहाज से ठीक स्थिति में है। इस घटना में करीब 11 लोग घायल हो गए। बयान में कहा गया है कि पनडुब्बी को हुए नुकसान का आकलन किया जा रहा है। हालांकि बयान में घटना का स्थान नहीं बताया गया है, लेकिन नौसेना के दो अधिकारियों ने गोपनीयता की शर्त पर बताया कि यह घटना दक्षिण चीन सागर में हुई, जब कनेक्टिकट नियमित अभियान पर था। कनेक्टिकट में सवार दो नौसैनिकों को चोटें आई है और करीब नौ अन्य को मामूली चोटें आई है। सभी का पनडुब्बी में ही इलाज किया गया। अमेरिकी नौसेना इस घटना को लेकर गंभीर है। जांच के बाद ही पूरी तरह स्थिति स्पष्ट हो सकेगी। भारत के लोगों के लिए राहत भरी खबर है। कोविड रोधी वैक्सीन के प्रमाणन संबंधी विवाद को समाप्त करते हुए ब्रिटेन ने ऐलान किया है कि कोविशील्ड की दोनों खुराक ले चुके भारतीयों को अब 11 अक्टूबर से ब्रिटेन पहुंचने पर क्वारंटाइन में रहने की आवश्यकता नहीं होगी। गौरतलब है कि भारत ने इससे पहले कहा था कि वह टीका प्रमाणन विवाद का समाधान खोजने को लेकर आशान्वित है, जिससे कुछ घंटे बाद यह ऐलान हुआ। भारत में ब्रिटेन के उच्चायुक्त एलेक्स एलिस ने कहा कि ब्रिटेन जाने वाले ऐसे भारतीय यात्रियों के लिए 11 अक्टूबर से क्वारंटाइन में रहने की आवश्यकता नहीं होगी, जिन्हें कोविशील्ड या ब्रिटेन द्वारा अनुमोदित किसी अन्य टीके की दोनों खुराक लगी है। पिछले महीने के दौरान करीबी सहयोग के लिए भारत सरकार को धन्यवाद। नए दिशा निर्देशों के अनुसार ब्रिटिश सरकार ने भारत, दक्षिण अफ्रीका और तुर्की समेत विश्व भर के सैंतीस देशों और क्षेत्रों के लिए टीकाकरण आगमन प्रणाली का विस्तार दिया है। ब्रिटेन ने कहा है कि लाल सूची सात देशों तक सीमित हो जाएगी और सैंतीस नए देशों तथा क्षेत्रों के टीकाकरण के प्रमाण को मान्यता दी जाएगी।
पाकिस्तान के सांख्यिकी विभाग की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में विदेशी व्यापार विभाग को 100 प्रतिशत व्यापार घाटे का सामना करना पड़ा है। पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ सरकार ने व्यापार घाटे और देश के चालू खातों के घाटे को कम करने के लिए देश के आयात में कमी लाने की घोषणा की थी, लेकिन वह पिछले वित्तीय वर्ष में इस घाटे को थोड़ा बहुत कम करने में कामयाब रही। अब चालू वित्त वर्ष की शुरुआत में आयात में भारी वृद्धि देखी गई है, जिससे व्यापार घाटा बढ़ता जा रहा है। विशेषज्ञों के अनुसार बढ़ता व्यापार घाटा राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के लिए एक खतरनाक संकेत है, क्योंकि यह घाटा चालू खातों के घाटे को बढ़ाकर विनिमय दर पर नकारात्मक प्रभाव डालता है, जिसका डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत पर सीधे तौर पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जानकारों का कहना है कि चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में देश के आयात में भारी वृद्धि और इसकी वजह से बढ़ने वाला व्यापार घाटा खतरनाक है। यह देश की अर्थव्यवस्था के लिए रेड जोन है। एक बार फिर से पाकिस्तान ने वही गलती दोहराई है जिसके लिए संयुक्त राष्ट्र के मंच पर भारत उसको हमेशा लताड़ते रहा है। संयुक्त राष्ट्र में पाकिस्तान के एक बार फिर कश्मीर का मुद्दा उठाने को लेकर भारत ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। भारत ने कहा कि पाकिस्तान आतंकवाद का सबसे बड़ा समर्थक तथा उसे बढ़ावा देने वाला देश है, साथ ही खुद को इसका पीड़ित बताने का ढोंग करता है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी मिशन की काउंसलर एवं कानूनी सलाहकार डॉक्टर काजल भट्ट ने कहा कि सभी सदस्य देशों को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी कार्यक्रमों और सम्मेलनों में निहित अपने दायित्वों को पूरा करना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को खत्म करने के तरीकों पर महासभा की छठी कानूनी समिति की बैठक में भट्ट ने कहा कि मैं इस बात पर निराशा व्यक्त करना चाहती हूँ कि पाकिस्तान ने एक बार फिर इस महत्वपूर्ण मंच का दुरुपयोग करते हुए अपने झूठ को दोहराना शुरू कर दिया है। भट्ट ने कहा कि जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा था और हमेशा रहेगा। हम पाकिस्तान से हिंदू, ईसाई, सिख और बौद्ध सहित अपने सभी अल्पसंख्यक समुदायों का नस्लीय सफाया करना बंद करने की मांग करते हैं। चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। भारत से सटी सीमाओं पर उसके सैनिक अक्सर भारत में घुसपैठ की कोशिश कर रहे हैं। इससे बार-बार सीमा पर तनाव की स्थिति उत्पन्न हो रही है। ताज़ा मामला वास्तविक नियंत्रण रेखा पर अरुणाचल प्रदेश सेक्टर का है। रक्षा सूत्रों के मुताबिक पिछले सप्ताह अरुणाचल सेक्टर पर दोनों देशों के सैनिकों के बीच फिर से तनाव बढ़ गया। पेट्रोलिंग के दौरान चीनी सैनिकों ने भारतीय सीमा में घुसपैठ की कोशिश की, जिससे घंटों तनाव की स्थिति रही। दरअसल अरुणाचल सेक्टर में औपचारिक रूप से दोनों देशों की सीमाओं को सीमांकित नहीं किया गया है, इसलिए एलएसी को लेकर दोनों देशों की सेनाओं की अपनी-अपनी धारणाएं हैं। लेकिन इस बार पेट्रोलिंग के दौरान चीनी सैनिक भारत की सीमा के बेहद करीब तक आ गए, जिससे तनाव बढ़ गया। इनकी संख्या 200 के आसपास थी। दोनों देशों के लोकल कमांडरों ने मोर्चा संभाला और आपसी बातचीत के बाद मौजूदा प्रोटोकॉल के तहत सेनाएं पीछे हट गई। रक्षा सूत्रों के मुताबिक इस तनातनी में किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं हुआ है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।